चलिए आज बनाते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी Palak pakora. तो इसके लिए सिंपली मैंने यहाँ पे पालक लिया है। अब हम पालक को पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे, क्योंकि पालक में ना बहुत ही ज़्यादा मिट्टी वगैरह होती है। और पालक को अच्छी तरीके से धोने के बाद इसके जो डंठल वाले पार्ट्स होते हैं ना, उसे हम कट करके हटा देंगे और इसके बाद हम पालक को एकदम बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो मैंने सभी पालक को अच्छी तरीके से कट कर लिया है। तो अब हम इसे बाउल में डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे लिया है दो मीडियम साइज़ का प्याज, जिसके छिलके को मैंने हटा कर लिया है। अब हम इसे कुछ इस शेप में, यानी लंबा लंबा शेप में कट कर लेंगे और इसे भी बाउल में डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। अब डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अब हम इसमें ऐड करेंगे बाइंडिंग के लिए बेसन, जो कि मैंने वन बाई थर्ड कप के करीब डाला है। अब हम इसमें डाल देंगे वन बाई फोर्थ कप के करीब चावल का आटा। इससे नहीं ये पकौड़ा और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको पानी का ज़रूरत हो तो आप पानी भी डाल सकते हो, मुझे तो यहाँ पे पानी की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है। और अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसका थोड़ा सा पोर्शन लेके हल्की गर्म तेल में डाल देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे उलट पुलट कर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब हम इसे निकाल देते हैं। और निकालने के बाद अब हम इसे सर्व करेंगे अपने मनपसंद की कोई भी चटनी के साथ। मैंने इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। तो चलो बाय।